आपको बता दें यह महीना सावन का चल रहा है और इस महीने में बहुलिनाथ की पूजा का विधान शास्त्रों में भी लिखा हुआ है कहा जाता है कि इस महा बहुलिनाथ की सच्चे मन से पूजा कर ली जाए तो सभी कलेश कूल पूजाते हैं आपकी बार 11 जुलाई को मासिक शिवरात्री बढ़ रही है जो कि बहुत ज़ादा शुब मन जाती है इस शिवरात्री कर भूलिनात इंडराशियों की पिभाग चमखने वाला है इन दो राशियों के जातकों को इतना धन मिलेगा कि संभाल्पाना मुश्कित हो जाएगा चलिए जिन राश्यों का भाद उद्य होई वाला है उनके बारे मैं आपको बताते हैं जनुराश्य आपको बता दें 11 जुलाई के बाद इन जातकों का समय बहुत अच्छा रहने वाला है इनकी अपने परिवार के लोगों के साथ थोड़ी गलत फैमिली हो सकती है लेकिन कामान से क्रेभार अच्छा रहीगा कोई भी नया काम करने से पहले जल्दवाजीना करें इसके लिए अधिक सोच विचार करें वरना आपको दिक्कत हो सकती है कारेभार जादा रहीगा जिससे आपको जादा धनलाव होगा मकर राशी के लोगों के लिए 11 जुलाई से वोने नाथ की क्रपाफ होने वाली है इस राशी के जातकों के रुके हुए सारे काम पूरे होने वाले है इसके साथ ही ओफिस विवसाइक शेतर में भी आपको अर्कादे लाव की प्रापती होगी आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी पुरादी वित्वा से वुलापात हो सकती है आपके रिए अच्छे भोजन और वस्त्र आपको सब्सक्र खरीदने के योग बन रही है विवाही के जीवन में सुख शन भी बनी रहेगी अच्छी नाइब स्परीच विर्वाइब स्टाइब एक राप्स